दोस्तों, यदि आप मोदी जी की पोस्ट देखते होंगे तो आपने देखा होगा उन्होंने अभी दो दिन पहले गुजरात के Dholivira स्थान को World Heritage Center में शामिल होने की जानकारी दी। इससे पूर्व भी वो कुछ तेलंगाना के रामप्पा मंदिर को भी हेरिटेज सेंटर में शामिल होने की जानकारी दिए थे। आपको हम बता दें कि Dholivira जो है कि अत्यधिक महत्व का पुरातात्विक स्थल है। विश्व यह सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़ा है और हड़प्पा सभ्यता के प्राचीन शहर के खंडहरों का प्रतिनिधित्व करता है। स्वाभाविक है कि इस पोस्ट से इतनी तो जागरूकता आती है, कोई स्थान World Heritage Center में कैसे शामिल होता है, इससे क्या लाभ है। वर्ल्ड हेरि कोई भी देश जो महत्वपूर्ण सांस्कृतिक और प्राकृतिक धरोहर होते हैं उनकी एक सूची बनाते हैं, इसे ट्रायल लिस्ट कहते हैं। इस लिस्ट को नॉमिनेशन फाइल में डाला जा सकता है। राष्ट्र को अधिकार रहता है कि वो किसे नॉमिनेशन फाइल में डालेगा। World Heritage Center इस नॉमिनेशन फाइल को बनाने में सहायता करता है। इस पोस्ट इस लिस्ट में कौन कौन आ सकते हैं? तो वन क्षेत्र, पर्वत, झील, मरुस्थल, स्मारक, भवन या शहर चयनित करके संरक्षित करना होता है। क्यों चयनित किया जाता है? तो विश्व संस्कृति की दृष्टि से और मानवता के लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए इन्हें चयनित किया जाता है। किसी स्थान को इस सूची में शामिल होने के लिए कुछ क्राइटेरिया होते हैं, उस क्राइटेरिया के मापदंड पे पास होने पर ही वो इस लिस्ट में आ सकता है। अब ये जो लिस्ट बनी है या ये जो फाइल बनती है, इसे दो संगठनों द्वारा एस्टिमेटेड किया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय स्मारक और स्थल परिषद एवं विश्व संरक्षण संघ। इसे हम कह सकते हैं International Council for Monuments and Site and the World Conservation Association. और ये जो समिति है ये विश्व धरोहर समिति से सिफारिश करती है कि इसे आप हेरिटेज सेंटर में ले लीजिए। भारत में करीबन ग्यारह बारह स्टेट है, दो केंद्र शासित प्रदेश है और Approx चालीस इकचालीस भी हो सकते हैं को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। प्रस्तावित सूची में केरल, पश्चिम बंगाल के प्रयास शामिल है। इस वर्ष वर्ष हेरिटेज डे जो है 2021 का थीम है कॉम्प्लेक्स पास्ट डाइवर्स फ्यूचर। हो सकता है कि मुझे बताने में मेरी जानकारी में कोई त्रुटि हुई हो तो उसके लिए आ, मुझे क्षमा करेंगे।